आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Select Correct Option तो यहाँ पर हमें Correct Option Select करना है तो Option 1 को हम रीड करते हैं The Aperture and the Focal Length of the Objective Length तो Option 1 की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो Aperture and Focal Length की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर So Focal Length of Objective Length of Microscope is smaller than the eye piece तो यह हमें किसके लिए बता रहा है है Microscope की कंडिशन में तो यह हमारे पास क्या है गलत है क्योंकि हमारे पास Microscope की कंडिशन में जो Objects होते हैं वो हमारे क्या होते हैं Objective Length Object हमारे पास smaller रहते हैं तो Objective Length का जो हमारे पास Focal Length रहेगा और Aperture रहेगा वो हमारा क्या रहता है Small रहता है तो यह Correct है अब हम बात करें किसके लिए Telescope के लिए तो Telescope में क्या बूल रहा है Aperture and Focal Length of Objective Length Is Larger than the eyepiece length तो यह किसकी कंडिशन में है हमारे पास में Telescope की कंडिशन में है तो Telescope में जो Objects हैं Sun, Moon, Planets, Stars यह सब हैं तो यानि कि ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या करेंगे Ray को Incident कराएंगे किसके उपर Telescope Length के उपर तो यानि कि Objective Length की Focal Length और उसका Aperture दोनों ही हमारे क्या होने चाहिए Larger होने चाहिए तो यानि कि यह भी हमारा क्या है Correct है अब हम Next बात करें Magnifying Power of Astronomical Telescope and Terrestrial Telescope are same तो यह भी हमारे पास correct है Mathematical Formula से हम यह चीज़ देख सकते है Astronomical Telescope और Terrestrial Telescope दोनों के Magnifying Power सेम रहती है तो यानि कि Option 4 यहाँ पर क्या रहेगा इस Question का correct answer Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियान से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीज़ें अपने डाउट्स 84444 पर